CIVIL SERVICES WITH ZAKI में आप सभी का स्वागत है। आज हम जिस विषय पे चर्चा करेंगे वो है भारत का हाइड्रोजन ऊर्जा मिशन। तो हम लोग जानेंगे जो हाल फिलहाल में इसी वर्ष वित्त मंत्री निर्मला सीतारामन ने इसकी घोषणा की थी कि भारत हाइड्रोजन एनर्जी मिशन के बारे में। तो जानेंगे कि ये आखिर energy mission, hydrogen energy mission आखिर है क्या, हाइड्रोजन ऊर्जा मिशन है क्या। और ये जो मिशन है मुख्यतः, जैसा कि हम लोग जानते हैं, चाहे वो फॉसिल फ्यूल आप यूज करें, चाहे आप कोई भी एनर्जी आप यूज करते हैं, वो सारी एनर्जी जो होती है उसमें हाइड्रोजन का ही ज़्यादातर उपयोग होता है। चाहे आप को भी कोई भी जलाते हैं तो हाइड्रोकार्बन हम लोग कहते हैं, तो उसमें हाइड्रोजन होता है। लेकिन वो सब हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन नहीं है जिसकी बात आज हम कर रहे हैं। ये हाइड्रोजन क्या है? ग्रीन हाइड्रोजन एनर्जी, अर्थात हरित हाइड्रोजन। तो हरित हाइड्रोजन और नॉर्मल हाइड्रोजन में क्या फर्क होता है, आखिर में ग्रीन हाइड्रोजन क्या होता है, ब्राउन हाइड्रोजन क्या होता है, तो ये सारी चीज़ों के ब्लू हाइड्रोजन क्या होता है, ये सब अगर जानिए तो आप हमारे साथ बने रहें और इस पे हम लोग चर्चा करेंगे। इसके साथ ही हम लोग देखेंगे कि ग्रीन हाइड्रोजन एनर्जी कैसे काम करता है, खास करके इसमें फ्यूल सेल टेक्नोलॉजी, और देखेंगे कि ये अन्य जो नवीकरणीय ऊर्जा है, ये जो रिन्यूएबल एनर्जी है, उससे ये क्यों अलग है और ये काफी स्वच्छ संसाधन माना जाता है भविष्य के लिए, और भविष्य की हाइड्रोजन ऊर्जा को भविष्य की ऊर्जा के रूप में भी माना जाता है। तो इस सब के बारे में चर्चा करेंगे। लेकिन आप जैसा कि जानते हैं, आप लोगों को मैंने ये पैंतालीसवां वीडियो है और ये हमारा अंतिम वीडियो है। तो आपको हमने शुरू हमने 16 साइकिल से किया था, साइकिल 16 से, वहां से लेके अभी भारत का हाइड्रोजन ऊर्जा मिशन ये हमारा अंतिम वीडियो है। तो लेकिन ये हमारा अंतिम है, लेकिन ये समाप्त यहीं पर नहीं होगा। जैसा कि मैंने बताया कि शॉर्ट वीडियो में जरूर आपको ला के दूंगा, और इसके बाद जैसे ही ये हमारा समाप्त हुआ, इसके जस्ट एक हफ्ता के बाद हमारा एनसीईआरटी सीरीज शुरू हो जाएगा। तो एनसीईआरटी सीरीज जैसे ही शुरू हुआ हमारा, तो फिर वो 10 वीडियो का आपको सेट होगा एनसीईआरटी सीरीज। उसमें आपको जो मुख्यतः है कि प्रेसिपिटेशन क्या होता है, हर चीज आपको समझाया जाएगा। या तो हम उसको शॉर्ट वीडियो के रूप में आपके सामने एनसीईआरटी शॉर्ट वीडियो सीरीज करेंगे, या फिर आपको हम वो पूरे, अ, मतलब आधे घंटे, एक घंटे या दो घंटे का वीडियो देंगे। लेकिन हम जानते हैं कि शॉर्ट वीडियो होता है तो आप लोग आसानी से देखते हैं, उसमें हर चीज़ एक एक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होता है, तो शॉर्ट वीडियो भी होगा। और जैसा कि आप जानते हैं कि ये हमारा पैंतालीसवां वीडियो है, ये समाप्त हो गया, फिर भी आप लोग सब्सक्रिप्शन 500 नहीं हुआ है, तो इसीलिए आप लोगों का मैप क्लास तो अभी फ़िलहाल नहीं होगा जब तक कि अभी आप लोग इसी को फैलाइए। जिस दिन हमारा 500 सब्सक्रिप्शन हुआ, मैं बखुशी एकदम खुशी के साथ आप लोगों को मैं कहूँगा कि आप लोग फेसबुक पे हर जगह मैं कह दूँगा कि आप लोगों को जिसको शामिल होना हो हमारे क्लास में आप आ जाएँ, और ये पूरी तरह से मुफ्त मैपिंग क्लास होगा। अगर उसके पहले भी मैपिंग क्लास आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो जो जिस कोचिंग से हम संबंधित है उस कोचिंग में आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। और ये कोचिंग है हक स्टडी सर्किल है, और ये भी काफ़ी प्रसिद्ध टीचर है जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी के हैं, एम ए हक साहब, उनके द्वारा ये मतलब कोचिंग बनाया गया है और ये काफ़ी प्रसिद्ध है। तो इसमें भी आप आ सकते हैं, इसमें भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए, काफ़ी अपॉर्चुनिटी है। तो इसके साथ ही आज हम जो शुरू करेंगे, ये हमारा अंतिम वीडियो था, इसलिए मैं थोड़ा सा भावुक हो गया क्योंकि आप लोगों से तकरीबन 45 वीडियो का संबंध था और ये काफ़ी मेहनत करके हमने ये दिया था, ये आप खुद ही देख सकते हैं। तो चलिए आज के जो मुख्य बिंदुओं पे हम लोग चर्चा करेंगे उसमें है, आप देखेंगे तो प्रमुख बिंदु में भारत हाइड्रोजन अर्थव्यवस्था का विकास, यानी भारत जो है वो हाइड्रोजन इकोनॉमी की ओर जा रहा है, तो उसका किस तरह से विकास होता है उस पर हम लोग चर्चा करेंगे। नंबर एक। नंबर दो जो हमारा होगा वो होगा हाइड्रोजन ईंधन और फ्यूल सेल्स पर जो है भारत की स्थिति रिपोर्ट, जो department of science and technology जो भारत की विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग है उसने ये रिपोर्ट निकाला। तो इस रिपोर्ट में देखेंगे कि आखिर क्या लिखा गया है। अगर ये रिपोर्ट पूरी तरह से आपको चाहिए तो हमारे पास मौजूद है, आप हमारे कॉन्टैक्ट नंबर जो अभी आया है शुरू में उस पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, आप हमसे डायरेक्ट ले सकते हैं वो रिपोर्ट। आप तो आप उस रिपोर्ट को अगर चाहते हैं तो हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो ये रिपोर्ट है, स्थिति रिपोर्ट। उसके साथ ही हरित हाइड्रोजन का महत्व, ये जो ग्रीन हाइड्रोजन है उसका महत्व क्या है वो देखेंगे। उसके साथ ही हम लोग ये भी देखेंगे कि हरित हाइड्रोजन का एनिमेशन, यानी ग्रीन हाइड्रोजन का एनिमेशन, उसमें हम ये देखेंगे कि जो ब्राउन हाइड्रोजन होता है वो क्या होता है, ब्लू हाइड्रोजन होता है वो क्या होता है, फिर तो जो हाइड्रोजन की डिफरेंट डिफरेंट प्रकार है वो हम देखेंगे। उसके बाद हम लोग देखेंगे हाइड्रोजन वैली प्लेटफॉर्म आखिर है क्या, ये हाइड्रोजन वैली प्लेटफॉर्म आखिर है क्या जो भारत सरकार द्वारा बनाया गया है और इसमें भारत सरकार ने इसमें ये है अग्रणी मतलब ये कर रही है, बना रही है। तो ये आखिर है क्या, इसमें किस तरह से रिसर्च होंगे, क्या होंगे, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। तो चलिए इस सब के लिए आप हमारे साथ बने रहें और वीडियो को जरूर अंत तक देखें, क्योंकि एक एक चीज में कहीं से भी आपका क्वेश्चन आ सकता है। तो इसीलिए आप वीडियो को अंत तक देखेंगे और फिर इसके बाद हम शॉर्ट वीडियो सीरीज करेंगे, तो उसको भी, उसके लिए भी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसके लिए तो आप सब्सक्राइब करें ताकि आपको नवीनतम ज्ञान का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए बगैर देर किए हुए चलते हैं आगे।
तो इस रिपोर्ट को देखते हैं। तो केंद्रीय मंत्री, जैसे मैंने बताया था, वित्त मंत्री निर्मला सीतारामन ने 1 फरवरी 2021 के दौरान जो बजट भाषण था उनमें उन्होंने कहा था कि हाइड्रोजन एनर्जी मिशन जो है वो लॉन्च किया जाएगा इक्कीस बाईस में। तो वो देखेंगे कि आखिर ये है क्या। तो ग्रीन हाइड्रोजन मिशन जो ये चलेगा न केवल इस्पात सीमेंट जैसे भारत भारी उद्योग को डिकार्बोनाइज करने के लिए आवश्यक है, बल्कि यह इलेक्ट्रिक गतिशीलता जो इलेक्ट्रिक मोबिलिटी है उसको भी साफ करने की कुंजी रखता है, ये आप समझिए कि। और ये जो है दुर्लभ खनिजों पर निर्भर नहीं होता, ये सबसे प्लस पॉइंट बेनिफिशियल है। जैसे कि आपने जाना, हमने सोलर एनर्जी पे बात की, हमने विंड एनर्जी पे बात की, अर्थात सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, तो ये सारी ऊर्जा में क्या है कि जो मटेरियल लगता है वो रेयर मिनरल्स होता है, रेयर अर्थ मेटल्स होता है। तो ये जो दुर्लभ खनिज होते हैं, ये होता क्या है कि जब ये इसका लाइफ साइकिल समाप्त, जैसे कि आप सोलर पैनल है उसकी लाइफ साइकिल खत्म हो गई, उसके बाद ये जब आप डिपो इसको आप फेंक देते हैं, कचरे में फेंक देते हैं, ये हमारे पर्यावरण को फिर हानि पहुंचाते हैं। तो ये जो हानि पहुंचाते हैं हमारे पर्यावरण को, उससे कैसे बचा जाए, तो उसके लिए ये सबसे अच्छा हो सकता है हाइड्रोजन फ्यूल सेल कि इसमें उस तरह के रेयर अर्थ मेटल का यूज नहीं होता है, उस पर ये निर्भर नहीं होता है। तो इससे क्या होता है कि हमारा जो हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन को सबसे स्वच्छ ईंधन माना जाता है रिन्यूएबल में, तो ये सबसे जरूरी है। तो अगर हम देखें तो जो हाइड्रोजन की प्रौद्योगिकी है वो दुनिया भर में अभी भी समझिए कि व्यावसायिक रूप से व्यवहार नहीं है, कमर्शियली उसको आप नहीं कर सकते, बहुत सारे कंट्री में अभी नहीं हुआ, प्रयास जारी है, फ्यूचर में आपका हो सकता है। लेकिन ये भविष्य के ऊर्जा के रूप में देखा जाता है क्योंकि इसके उपयोग से जो है सो शून्य उत्सर्जन होगा, यानी जीरो इमिशन हो जाएगा। और एक फरवरी की घोषणा के बाद जो है भारत आधिकारिक रूप से, यानी जो हमारी गवर्नमेंट है, जो भारत की गवर्नमेंट है, उस, उसने इसको ऑफिशियली इस दौर में शामिल हो गया कि हम भी अब हाइड्रोजन एनर्जी की तरफ बढ़ेंगे, ग्रीन हाइड्रोजन एनर्जी की तरफ बढ़ेंगे। तो चलिए आगे चलते हैं और आगे देखते हैं कि अक्षय स्रोतों से जो उत्पादित जो हाइड्रोजन है जिसको, तो इसके कई उपयोग हैं। या दुनिया में आप देखेंगे तो जो स्वच्छ ईंधन की ओर, जैसे कि हमने कहा कि पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट, उसमें हमने 1.5 डिग्री सी रखा है दो हज़ार इक्कीस सौ के अंत तक, तो इसके दिशा में ये महत्वपूर्ण कदम हो सकता है हाइड्रोजन एनर्जी। तो भारत हाइड्रोजन अर्थव्यवस्था का विकास, यानी जो भारत है, इन्होंने घोषणा तो कर दी है, अब हमारा जो है वो अर्थव्यवस्था भी हाइड्रोजन की तरफ बढ़ रहा है और बढ़ेगा तो उसका किस तरह से होगा। तो भारत पहले ही हाइड्रोजन अर्थव्यवस्था विकसित करने के लिए काफी उत्सुक है, हमारी गवर्नमेंट भी काफी सक्रिय है। तो भारत 16 देशों के समूह के मिशन, यानी एक 16 देशों का समूह है जिसका नाम है mission innovation renewable and clean hydrogen challenge, ये इसको आप ये समझे, इसमें सम्मिलित है।
अब ये जो है mission innovation renewable and clean hydrogen challenge, ये क्या है, इसके बारे में आप जानना हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जैसा कि मैंने बताया ये हमारा अंतिम वीडियो जरूर है, लेकिन इसके बाद कोई चीज का अंत होता है, फिर उसके बाद शुरुआत होती है। तो इसके अंत के बाद अब हम शॉर्ट वीडियो शुरू करेंगे। तो जैसे ही शॉर्ट वीडियो शुरू करेंगे तो जो गुणवत्ता आप देख रहे हैं कि मैंने इंग्लिश में दिया, वही गुणवत्ता आपको हिंदी में मिलेगा। और अन्यत्र इस तरह के गुणवत्तापूर्ण आपको, आप यूट्यूब पे हैं, आप चेक कर सकते हैं, इस तरह के गुणवत्तापूर्ण कहीं नहीं मिलेगा। अगर कहीं मिलेगा तो वही घिसा पीटा टाइप का मिलेगा, वो आप स्लाइड देखेंगे, इससे होगा वैसे होगा, वैसा नहीं मिलेगा, उस तरह का एनिमेशन नहीं मिलेगा, क्योंकि इसमें काफी मेहनत करके मैंने बनाया, वो आप देख रहे हैं। तो चलिए आगे चलते हैं। इसी, इसी संदर्भ में हाइड्रोजन ईंधन सेल्स और भारत की स्थिति रिपोर्ट, जो मैंने बताया कि जो department of science and technology ने ये जो रिपोर्ट निकाला उसके बारे में। तो चलिए, विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा पिछले साल अक्टूबर यानी 2020 में मध्य में शुरू हुई India country status reports on hydrogen and fuel cells. इस, इस न, इस रिपोर्ट के बारे में पारंपरिक ईंधन की तुलना में हाइड्रोजन के लाभों के बारे में बताया गया कि इसका क्या लाभ है, मतलब ग्रीन हाइड्रोजन की बात है। और इस क्षेत्र में ये जो ऊर्जा क्षेत्र, एनर्जी फील्ड में जो एनर्जी सेक्टर जो है, उसमें जो चैलेंजेज है, चुनौतियां है, उसको ये किस तरह से टैकल कर सकता है। तो देखिए आगे चलते हैं हम लोग। तो रिपोर्ट में कहा गया है कि इसकी बहुतायत, उच्च ऊर्जा घनत्व, बेहतर दहन विशेषता और नॉन पॉल्यूटिंग यानी गैर प्रदूषणकारी प्रकृति के साथ ही हाइड्रोजन पारंपरिक ईंधन की तुलना में अत्यंत लाभकारी है। अब देखिए इसकी बहुतायत कैसे बहुतायत है भाई, तो इसको आसानी से आप पानी से अलग कर सकते हैं। तो जल तो है, हमारी पृथ्वी का तो 70% जल ही है, तो आपको हाइड्रोजन की कोई कमी नहीं है। उच्च ऊर्जा घनत्व, उसी तरह से इसका दहन, बेहतर दहन विशेषता और ये नॉन पॉल्यूटिंग होता है। तो अगर हम देखें तो जो पारंपरिक ईंधन हम यूज कर रहे हैं या जो भी रिन्यूएबल भी अभी आ रहा है, उसमें सबसे बेस्ट हाइड्रोजन एनर्जी माना जाता है। तो चलिए आगे देखते हैं हरित हाइड्रोजन का महत्व, कि आखिर ये जो ग्रीन हाइड्रोजन है इसका महत्व क्या है। तो हाइड्रोजन की प्राथमिक और माध्यमिक ऊर्जा स्रोतों में एक विशेषता है, इसे भारत के विभिन्न हिस्सों में समायोजित करने में मदद मिल सकती है। यानी कि आप देखें कि प्राइमरी सेक्टर और जो है सो प्राथमिक और माध्यमिक ऊर्जा स्रोत, जो एनर्जी सोर्सेस है, जो प्राइमरी एनर्जी सोर्सेस या मीडियम टाइप का है, उसमें भारत में ये महत्वपूर्ण होगा। और यहाँ सबसे महत्वपूर्ण ये होगा कि जो हम कच्चे तेल पे, आयात पे हमारी देश की निर्भरता है, एनर्जी के लिए हम क्या कच्चे तेल, पेट्रोल वगैरह पे, खास करके जीवाश्म ईंधन पे आया है, और जीवाश्म ईंधन हमको बाहर से मंगाना पड़ता है, तो इससे बहुत सारे हमारे पैसे खर्च हो जाते हैं। और खास करके आप देखते हैं अब सौ से पार हो गया आपका डीजल, ये पेट्रोल, डीजल भी सौ पार, सौ के आसपास चला गया, सौ पार हो गया। तो ये सारी चीज़ों की जो इतनी महँगाई है, आप जानते हैं कि जो हमारा खाद्य पदार्थ है वो ट्रांसपोर्टेशन से आता है, ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट होता है। तो अगर हम हाइड्रोजन ईंधन का उपयोग करेंगे तो हमारा जो विदेशी जो मंगा रहे हैं उससे भी हमारा आयात भी कम होगा। जब कम होगा तो फिर हमारे ये घरेलू तौर पे उत्पन्न उत्पन्न किया जाएगा और जिससे हमारे इकोनॉमी जो, इसलिए मैंने कहा था ग्रीन हाइड्रोजन इकोनॉमी, तो वो काफी महत्व होगा। दूसरी चीज जो है वो हाइड्रोजन का उपयोग कार्बन से संबंधित उत्सर्जन से काफी कम कर सकता है, यानी कि कार्बन जो इमिशन होता है उसको कम करेगा। ग्रीन हाइड्रोजन का उपयोग किया जाता है तो इसमें संपूर्ण उत्सर्जन श्रृंखला को विघटित करने की क्षमता है, जो इमिशन है जो भी है उसको डिसमेल्टर यानी खत्म करने की क्षमता है, और कम उत्सर्जन और जलवायु परिवर्तन के खतरों से जो निपटा जाएगा उसमें भी उपयोग। ये ऐसा जो है ये रिपोर्ट में कहा गया, जो रिपोर्ट मैंने बताया था कंट्री रिपोर्ट जो आया है। अगर आपको कंट्री रिपोर्ट चाहिए तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, आपको ये मिल जाएगा। तो चलिए देखें कि इसका आखिर क्या है हाइड्रोजन फ्यूल। तो ये जो है आपका हाइड्रोजन फ्यूल, ये ग्रीन हाइड्रोजन फ्यूल की हम बात कर रहे हैं। तो रिड्यूस इंपोर्ट, हम इंपोर्ट एनर्जी सिक्योरिटी हमारे देश को मिलेगी, और इंटीग्रेशन ऑफ रिन्यूएबल, यानी इसको आप सोलर से भी जोड़ सकते हैं, विंड से भी जोड़ सकते हैं, तो ये सब जोड़ सकते हैं, ठीक है। उसी तरह से डीकार्बोनाइजेशन ऑफ डिफरेंट सेक्टर, जैसा कि मैंने बताया आपको कि जो सोलर एनर्जी है, जो विंड एनर्जी है, उसको हमने देखा था इससे पहले, हमने आपको विंड एनर्जी का बताया था कि कैसे बैटरी में चार्ज कर लेते हैं। सोलर में भी मुख्यतः फोटोवोल्टिक से बैटरी में यूज किया जाता है। अब आप एक बैटरी पे क्या चला सकते हैं, आप अपने घर पे हैं और एक बैटरी पे तो हीटर नहीं चला सकते हैं आप, आप एक एसी नहीं चला सकते, तुरंत ही आपका वो बैठ जाएगा। तो ये डीकार्बोनाइजेशन हैवी इंडस्ट्री को कैसे करेगा? लेकिन अगर हाइड्रोजन फ्यूल सेल का अगर बात हम करें, हाइड्रोजन ग्रीन हाइड्रोजन की बात करें, तो ग्रीन हाइड्रोजन से आप एसी चला सकते हैं, बड़े-बड़े मशीनरी चला सकते हैं। तो जो हैवी इंडस्ट्रीज है उसको ये डीकार्बोनाइज करने में बहुत ही मदद करेगा, यानी डिफरेंट सेक्टर को ये आपको डीकार्बोनाइज करेगा। उसी तरह से एड्रेस क्लाइमेट चेंज इशू, जो ग्लोबल वार्मिंग है ये सब, तो इस तरह से इसके ग्रीन हाइड्रोजन के कई फायदे हैं। तो चलिए आगे हम देखते हैं इसी संदर्भ में इसका एनिमेशन कि हरित हाइड्रोजन का एनिमेशन। आजकल इसलिए ये ज्यादा जरूरी है कि आपने देखा कि ऑस्ट्रेलिया में जंगल में आग लगा, तो ये एनिमेशन ऑफ ग्रीन हाइड्रोजन या आप हरित हाइड्रोजन, ये देखिए। उसी तरह से विभिन्न जगहों पे बाढ़, अभी भी बिहार में बाढ़ आया हुआ है, सीमांचल क्षेत्र में आप जानते ही हैं, आप देख ही रहे होंगे। तो ये बाढ़, उसी तरह से जो आर्कटिक क्षेत्र है वो पिघल रहा है, जो आर्कटिक के पोलर बियर है उस, उस, उस पे संकट उत्पन्न हो गया है। तो ये सारी चीजें हैं, ये देखिए ये।
उसी तरह से अगर हम देखें तो हमारे जो पृथ्वी है उसकी गर्मी भी बढ़ रही है ग्रीन हाउस इमिशन से, और ये खास आपको नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ये देखिए आपको दिखाई दे रहा है। तो इसको हमको कहा 1.5 डिग्री सी तक इसको लॉक करना है, उससे ज्यादा नहीं बढ़ने देना। अगर उससे ज्यादा बढ़ेगा तो और कैस्ट्रोफोबिक होगा। बहुत सारे शहर जो है वो इस दुनिया सफाई हस्ती से मिट जाएँगे। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मुंबई वुड बी सबमर्ज जो है उसमें आप देख सकते हैं कि किस तरह से। तो इसी तरह से अब क्या होगा कि आपको जीरो पे ये इमिशन को लाना है कब, 2050 तक। तो ये भी ग्रीन हाइड्रोजन इसके लिए काफी महत्वपूर्ण योगदान आपको करेगा। तो ये आपको होगा। उसके साथ ही आगे देखते हैं हम लोग, तो ये देखिए इसके लिए हम लोग पहले से ही जैसे कि मैंने बताया विंड एनर्जी, सोलर एनर्जी का उपयोग करते हैं, लेकिन हाइड्रोजन जो है वो हाइड्रोजन है एक नया चीज। देखिए जैसे हाइड्रोजन, अब हाइड्रोजन क्षमता जो है जैसे कि मैंने बताया कि ये देखिए अगर आप हाइड्रोजन की बात करते हैं, मतलब जैसे पहले हम विंड एनर्जी की बात की है, हमने सोलर एनर्जी की बात की है, और अब देखिए ये, लेकिन जो ट्रांसपोर्टेशन है जो जिस पे ज्यादातर लोग निर्भर रहते हैं, जैसे मेट्रो है, ट्रेन है, ये सारी चीजें हैं, ये कैसे इससे चलेगा। उसी तरह से जो ये जहाज है, ये जो बड़े-बड़े कार्गो शिप जाता है वो तो डीजल का ही उपयोग करता है, वो तो पेट्रोल का ही उपयोग करता है, तो उसको किस तरह से डिकार्बोनाइज किया जाए, तो उसके लिए हाइड्रोजन फ्यूल सेल वरदान साबित हो सकता है। ये देखिए, तो इसका हल आपको हो सकता है कि जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है वो आपको ग्रीन हाइड्रोजन की बात, यहाँ हम हाइड्रोजन ग्रीन हाइड्रोजन की, आप हाइड्रोजन की बात हम करें तो हाइड्रोजन जो होता है ये काफी क्रियाशील एलिमेंट है, तत्व है, और ये आपको स्वतंत्र रूप में नहीं पाए जाते हैं। अगर आप पीरियोडिक टेबल देखेंगे, जब आप केमिस्ट्री पढ़ते हैं पीरियोडिक टेबल की बात करते हैं, तो हाइड्रोजन क्या है कि अकेला नहीं होता है, ये आपको H2O के रूप में आपके पास मौजूद होता है। ये देखिए हाइड्रोजन, तो आपको ये जल के रूप में आपको मिलता है, ये देखिए H2O के रूप। तो हम जानते हैं कि जैसे कि मैंने बताया सत्तर प्रतिशत तो हमारी धरती का H2O ही है, तो ये आपको प्रचुर मात्रा में मिल जाएगा यहाँ पर। तो देखिए ये ग्रीन हाइड्रोजन की बात हम लोग कर रहे हैं। अब इसको हम लोग अलग कर दें, ये दोनों हाइड्रोजन को ऑक्सीजन को इस तरह से। तो हम लोग वर्षों से यही करते आ रहे हैं कि हम लोग H2O और जो भी होता है जीवाश्म ईंधन, उसमें हम लोग हाइड्रोजन का यूज कर लेते हैं एनर्जी के रूप में। लेकिन इस प्रक्रिया के दौरान हम क्या करते हैं, पॉल्यूशन करते हैं। और ये आपको ये देखिए, ये देखिए, तो हाइड्रोजन तो खुद क्लीन है, लेकिन ये जो प्रोसेस और प्रक्रिया हो जाता है तो वो पॉल्यूशन कर देता है। तो इसीलिए एक ऐसी प्रक्रिया की जरूरत है जो हमको स्वच्छ ईंधन दे सके। और इस तरह से जो हाइड्रोजन का यूज़ हम लोग करते हैं, जो पारंपरिक तरीके से, चाहे वो पेट्रोल से करें, डीजल से करें, जिससे भी करते हैं, उससे जो है हमारे पृथ्वी में देखिए तो तकरीबन 843 मैट्रिक टन कार्बन इससे एमिशन, आप समझ सकते हैं ग्रीन हाउस गैस एमिशन। तो ये रिपोर्ट है, ये आप समझिए। उसी तरह से अगर हम ग्लोबल हाइड्रोजन टुडे यानी hydrogen global hydrogen protection by source, ये एक रिपोर्ट आया था, उससे मैंने, जैसा कि मैंने बताया कि ये जो भी वीडियो है ये काफ़ी मेहनत से आपका तैयार होता है, इसका कंटेंट काफ़ी आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। ये जब आपका यूपीएससी 2021 का एग्जाम हो जाएगा उसके बाद आपको पता चलेगा, और ये मुख्य परीक्षा के लिए भी वैसे ही महत्वपूर्ण है आपके लिए। तो ये देखिए, ये उत्पादन के हिसाब से है। देखिए तो जैसे कि मैंने बताया ये हाइड्रोजन के कलर, यानी हाइड्रोजन कितने, ग्रीन कलर बताया हमने, brown colour, grey colour, blue colour, green colour, ये चार कलर होते हैं, ठीक है। तो ब्राउन कलर, ये देखिए, तो ब्राउन कलर में मुख्यतः आपको कोल से निकलता है, वो 16% है। ग्रे कलर जो है वो देखिए, तो ये आपको नेचुरल गैस है और फॉसिल फ्यूल जो हम लोग यूज करते हैं उससे ग्रे होता है। लेकिन यही जब ग्रे कलर में होता है कि जब आप उसको जो इमिशन निकलता है उसको अगर कार्बन कैप्चर करने की आप में क्षमता हो जाती है तब वो कार्बन ब्लू कार्बन कहलाता है। तो ये देखिए इस तरह से। तो चलिए हम लोग देखेंगे, तो पहले ब्राउन कार्बन की देखें जो कोल से आपका होता है, उसी तरह से ग्रे कार्बन, ये दोनों आपका ग्रे कार्बन हुआ, और ब्लू कार्बन उसी में आप कार्बन कैप्चर कर लेते हैं, तब की बात होती है। ये देखिए आगे, अब ये देखिए, ये ब्राउन कार्बन क्या होता है, कोल का गैसिफिकेशन होता है, फिर CO2 का उत्सर्जन होता है। ग्रे कार्बन जो है स्ट्रीम मीथेन का हो जाता है जो गैस से होता है, इसमें भी CO2 का उत्सर्जन होता है और फिर फाइनली हाइड्रोजन मिलता है जिससे हम ईंधन के रूप में यूज करते हैं। ब्लू कार्बन क्या करता है कि ये दोनों चीजें हैं, लेकिन उसमें क्या होता है, इसको पकड़ लिया जाता है, यानी इसको आप जो भी यहाँ इमिशन हुआ आपका, इसको कैप्चर आपने कर ली, इसको भी आपने कैप्चर कर ली। अर्थात जिस तरह से मैंने बताया था नेट जीरो, यानी जितना आपका गया उतना पकड़ लिया, तो इसको नेट जीरो का। तो net zero is not zero emission. अगर इसके बारे में तो इसमें भी हमारा एक वीडियो है, आप देखेंगे हमारे चैनल पे ये वीडियो, इसको आप देख सकते हैं कि नेट जीरो क्या होता है और जीरो एमिशन क्या होता है, दोनों में फर्क होते हैं, ठीक है। तो अब ये देखिए, अब ये सारी तीन है, लेकिन जो ग्रीन हाइड्रोजन है उसमें आपको जीरो एमिशन होगा, यानी एमिशन होगा ही नहीं कार्बन डाइऑक्साइड। यहाँ देखिए फ्यूल सेल में, ये देखिए, ये इलेक्ट्रोलाइसिस के माध्यम से किया जाएगा, ये देखिए इलेक्ट्रोलाइसिस के माध्यम से। अब इसकी प्रक्रिया भी देखेंगे कि ये हाइड्रोजन जो होगा H2O से आपका, हाँ, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को अलग करके और इस तरह से इसको इंटीग्रेटेड कर देंगे हम लोग, जो भी होगा रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस से, जैसे कि विंड एनर्जी है, सोलर एनर्जी है, इस सबसे करेंगे।
तो ये ग्रीन एनर्जी। अब देखिए जैसे कि इसमें सबसे महत्वपूर्ण चीज होगा जो हमारा पब्लिक ट्रांसपोर्ट के साथ साथ जो सबसे ज्यादा पोल्यूशन फैलाता है, जो कार होता है, निजी कार, आप भी खरीदे कार, हम भी खरीद ले कार, तो उसमें क्या होता है कि वो फॉसिल फ्यूल पे चलता है, चाहे डीजल से चले आपका, चाहे गैस से चले, चाहे आपका वो पेट्रोल से चले। लेकिन ये जो होता है ये हाइड्रोजन फ्यूल सेल वाला, वो डिफरेंट होता है। इसमें ये देखिए, ये इस तरह से होता है, ये देखिए फ्यूल सेल्स, यहाँ आपका ये फ्यूल सेल्स होगा और यहाँ से आता रहेगा। तो हाइड्रोजन फ्यूल सेल कैसे काम करता है इसके बारे में भी हम लोग चर्चा करें। तो ये देखिए, ये देखिए, अगर हम एक बैटरी को देखते हैं जैसा कि मैंने बताया, तो ठीक उसी तरह से इसमें होता है। लेकिन ये बैटरी से क्यों अलग है? क्योंकि बैटरी को आपको चार्ज करना पड़ता है, फिर बैटरी की धीरे धीरे एनर्जी उसकी समाप्त हो जाती है। लेकिन इसमें क्या होता है कि आप हाइड्रोजन फ्यूल भरते हैं तो लगातार आपको एनर्जी मिलता रहता है और इसको चार्ज करने की आवश्यकता नहीं होती है। और इसका वर्किंग कंडीशन वही है, यानी केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में तब्दील करना, चेंज करना, बदलना, परिवर्तित करना। तो ये देखिए इसमें बीच में क्या होता है, इलेक्ट्रोलाइट मेम्ब्रेन होता है और एक तरफ जो होता है वो आपको एनोड होता है और दूसरा तरफ कैथोड, यानी नेगेटिव चार्ज और पॉजिटिव चार्ज होता है यहाँ पे देखिए, ठीक है। अब इसको अगर हम देखें तो ये देखिए यहाँ पे, अब जो इधर नेगेटिव चार्ज होता है वहां हाइड्रोजन और इधर आपका ऑक्सीजन होता है, ठीक है। ये देखिए ऑक्सीजन। अब क्या होगा कि इसके अंदर जो जाता है तो ये हाइड्रोजन हो गया। अब हाइड्रोजन जो H2 होता है तो ये आप ये देखिए, अब इसके अंदर जो पॉजिटिव चार्जेज है वो ये मेम्ब्रेन से पास होकर यहाँ ऑक्सीजन के पास चला जाता है, ठीक। अब ये मेम्ब्रेन से निगेटिव चार्ज पास नहीं होता है, ये जो मेम्ब्रेन होता है। अब ये क्या होता है, ये ऊपर जाएगा और ये इलेक्ट्रिक चार्ज आपका पैदा करेगा, ये देखिए, और ये पॉजिटिव निगेटिव मिलके आपको एनर्जी पैदा कर देगा, ठीक है। अब एनर्जी पैदा करने के दौरान जो बाय प्रोडक्ट होगा तो वो दो हाइड्रोजन आया और ये ऑक्सीजन, तो सिर्फ शुद्ध पानी आपका हो जाएगा इसका बाय प्रोडक्ट, यानी H2O। ये देखिए ये आपका बाय प्रोडक्ट प्योर पानी हो जाएगा H2O, इस तरह से हो जाएगा। तो अगर हम देखें तो जो हाइड्रोजन है, जैसा कि मैंने बताया था कि कई इंडस्ट्री को ये डिकार्बोनाइजेशन किया जाएगा, तो हाइड्रोजन के वर्तमान में क्या उपयोग होते हैं तो इसको भी हम लोग देखें। तो इसका ऑयल रिफाइनरी में होता है, अमोनिया प्रोडक्शन में होता है, और इसको आप देखेंगे तो ये देखिए तो स्टील प्रोडक्शन में भी होता है। तो ये आप देखें तो ये देखिए oil refinery, ammonia production, methanol production और स्टील प्रोडक्शन, ये चार चीज में मुख्यतः अभी हाइड्रोजन का वर्तमान में उपयोग होता है। तो इसके बारे में भी देखें तो अगर हम देखें तो लेकिन सबसे जो कंसर्न है, जो चिंता की बात है कि जो रोड पे व्हीकल्स जा रहा है, अगर हम 2019 के अंत तक देखें तो हाइड्रोजन फ्यूल सेल बहुत ही कम। अगर पूरी दुनिया की हम बात करें तो पूरी दुनिया में केवल 18,000 फ्यूल सेल्स गाड़ी ही थे 2019 की रिपोर्ट के। इसके विपरीत यदि हम देखें तो अगर रिन्यूएबल एनर्जी या इलेक्ट्रिक एनर्जी जो बैटरी से चार्ज होता है या आप देख लें तो उस तरह के जो व्हीकल्स थे वो 7.2 मिलियन था, यानी 72 लाख, ठीक है। तो आप ये देखिए उस तरह से, तो उसमें सबसे जो बड़ा हर्डल है कि हाइड्रोजन हम जानते हैं सबसे हल्की गैस है, तो उसको स्टोर करने में जो होता है वो हाई प्रेशर, काफी प्रेशर दिया जाएगा ताकि वो फिर वो उस फॉर्म में हो जाए, ताकि वो आपके लिक्विड रूप में वहां मौजूद हो। तो ये सबसे महत्वपूर्ण चीज है इसका स्टोरेज। और अगर हम देखें तो इसका जो फ्यूल स्टेशन है, यानी हाइड्रोजन फ्यूल का आपकी गाड़ी ले लिया तो कहाँ भराइएगा, इंडिया में तो है ही नहीं कहीं, या बहुत कम होगा। इंडिया में कुछ है, एशिया में बहुत कुछ है, तो बहुत ही कम है। अगर हम ये रिपोर्ट अगर देखें पूरी दुनिया की, तो ये देखिए ये जो है हाइड्रोजन फ्यूल बिल्कुल जिस तरह से पेट्रोल वगैरह भरते हैं उसी तरह से ये बढ़ा जाता है। तो पूरे दुनिया में जो फ्यूलिंग स्टेशन है सिर्फ 407 है, आप समझ सकते हैं। उसमें भी एशिया, यूरोप और नॉर्थ अमेरिका में ही है, ऑस्ट्रेलिया में नहीं है, अफ्रीका में नहीं है, आपको लैटिन अमेरिका में नहीं है, मतलब ब्राजील वगैरह या साउथ अमेरिका आप कह लें वहां नहीं है। तो ये देखिए किस तरह से ये 170 यूरोप में है, एशिया में एक है और छियासठ अमेरिका में। तो ये आप देख लें यहाँ, तो ये देख लीजिए, ये देख, ये देख, ये देख, तो ये है आपका अमेरिका में नॉर्थ अमेरिका छियासठ, एक सौ सत्तर यूरोप, एक सौ तिरसठ एशिया और टोटल आपका चार सौ। तो ये देखिए, तो ये सबसे बड़ा इसमें एक और परियोजना जारी है कि इसको हम स्टोर कैसे करें, इसलिए इतना कम फ्यूल स्टेशन है। तो इसके लिए एक नया प्रोजेक्ट चल रहा है जिसका नाम है एसएस, या इसको advance clean energy storage project कहा जाता है, ए सी ई एस, यानी advance cleaning clean energy storage project. ये असल है कि जो ओल्ड साल्ट माइन है, यानी जो नमक की खदानें, उसके नीचे काफी गहराई में इसको हाई प्रेशर पे स्टोर करके रखा जाएगा और फिर उससे पाइप से लेके आप उसको फ्यूल सेल और इस तरह से आप यूज कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से, इस तरह से। तो इस तरह से आप इसको स्टोर कर सकते हैं हाइड्रोजन को, और ये फिर बाद में उसको यूज अप किया जा सकता है। तो ये था हरित हाइड्रोजन का एक एनिमेशन जिसमें मैंने आपको प्रयास किया कि आप अच्छी तरह से समझें और इस तरह से कि आप एकदम इजीली, चूँकि डेफिनेटली बात है आप प्लस टू के बाद आते हैं, कुछ लोग ग्रेजुएट भी होंगे, कुछ लोग मास्टर डिग्री वाले भी होंगे जो सिविल की तैयारी करते हैं, तो इतना आप समझ लीजिए ये काफ़ी आपके लिए लाभप्रद है। तो चलिए आगे चलते हैं और आगे देखते हैं हम हाइड्रोजन वैली प्लेटफॉर्म आखिर है क्या, इसके बारे में भी जान लें हम लोग। तो एक हाइड्रोजन यानी हाइड्रोजन वैली प्लेटफॉर्म भी विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के जैसे साइंस एंड टेक्नोलॉजी के डिपार्टमेंट में चलाया जा रहा है। मंच का काम क्या है, ये हाइड्रोजन वैली प्रोग्राम जो है, ये प्लेटफॉर्म जो है, ये प्लेटफॉर्म का काम है कि हाइड्रोजन का उत्पादन, भंडारण, वितरण और अंतिम उपयोग यानी इंड यूज, ये चारों चीज को कवर करने के लिए एक एकीकृत हाइड्रोजन इकोसिस्टम या इकोतंत्र या पारिस्थितिकी तंत्र बनाने में ये कार्यरत है। इसी ये जो बनेगा कार्यतंत्र, उसी कार्यतंत्र को हाइड्रोजन वैली प्लेटफॉर्म हम लोग हाइड्रोजन वैली प्लेटफॉर्म कहेंगे। तो इसमें होगा कि सबसे आम होगा कि इसमें सबसे ऊपर है ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम, परिवहन। आप जानते हैं कि परिवहन बहुत ही ज़रूरी है। आप अगर फ्यूल सेल वगैरह का यूज़ करते हैं तो उसका ये फ़ायदा होगा कि आपको भारी बैटरी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, उसी के अंदर ऐसा सिस्टम बना देंगे, हाइड्रोजन देंगे और गाड़ी आपकी चलेगी, ठीक है। तो इसीलिए ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए आगे देखते हैं। तो आगे परिवहन क्षेत्र में तेल का प्रमुख उपभोक्ता भारत, आप जानते ही हैं भारत इस क्षेत्र में आयात पर निर्भर है, तो इसीलिए इसके लिए भारत के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण हो जाता है। तो हाइड्रोजन द्वारा संचालित वाहनों को लंबी दौड़, भारी परिवहन और वाणिज्यिक बेड़े, यानी जैसे कि मैंने बताया कि बड़े-बड़े जो शिप होते हैं उसके लिए उपयुक्त माना जाता है। और जैसे कि मैंने बताया कि ये आपको जो पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन से ट्रेन वगैरह के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा और इसकी शुरुआत जर्मनी से हो चुकी है। सबसे पहला हाइड्रोजन से चलने वाला ट्रेन जर्मनी में हुआ, उसके बाद इटली में हुआ है, तो इटली उसके बाद है। तो ये पावर ट्रेनों की योजना हो सकता है कि हमारे भारत में भी आ जाए, लेकिन अभी टाइम है। तो वर्तमान में हमारे जो भारत के विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग है, department of science and technology ने हाइड्रोजन ईंधन और फ्यूल सेल कार्यक्रम के तहत तकरीबन 30 अनुसंधान परियोजनाओं के साथ सहयोग कर रहा है, उसको हेल्प कर रहा है, उसको सहायता दे रहा है। तो हम देखते हैं कि भविष्य में ये 30 अनुसंधान से क्या रिजल्ट निकलते हैं, क्या खासियत है इसकी, क्या होने वाला है। अगर ये सब हुआ तो इस रिसर्च के बारे में भी आप लोगों को मैं ज़रूर आगाह करूंगा, आप लोगों को इतला करूंगा, आप लोगों को हम सूचित करेंगे। तो लेकिन इसके लिए आपको सिर्फ सिर्फ और सिर्फ करना है कि आप हमारे चैनल सब्सक्राइब करें, इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएं, सब्सक्राइब करवाएं और इसी तरह के वीडियो के लिए आप हमारे चैनल के साथ जरूर सहयोग करें और हम जरूर शॉर्ट वीडियो लाएंगे तो उसमें आप लोग देखेंगे। आप जाना कि हम जिस तरह से आपसे वादा किया 45 वीडियो, तो ये आज 45वां वीडियो है, हमने पूरा कर दिया आपको। तो चलिए आगे चलते हैं और आगे है यूपीएससी के लिए प्रश्न। तो यूपीएससी के लिए प्रश्न है, हाइड्रोजन ईंधन के संबंध में निम्नलिखित पर विचार करें। उत्पादन, भंडारण, वितरण, अंत उपयोग। उपरोक्त में से कौन-कौन हाइड्रोजन वैली प्लेटफॉर्म में सम्मिलित है? केवल एक और दो, केवल दो तीन चार, केवल एक दो तीन, उपरोक्त सभी। इसका उत्तर आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिखें और इसका उत्तर जो है आपको, चूंकि अब अगला वीडियो नहीं आएगा, ये हमारा अंतिम वीडियो है, तो जो हमारा फर्स्ट पहला वीडियो होगा शॉर्ट वीडियो सीरीज में, उसमें हम इसका उत्तर आपको अवश्य देंगे। तो तब तक के लिए इसके उत्तर के लिए भी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और जल्दी हम आपको नया वीडियो सीरीज लाने वाले हैं, शॉर्ट वीडियो सीरीज। वो तकरीबन 5 से 10 मिनट का वीडियो होगा, यानी 10 मिनट से मैक्सिमम नहीं होगा, मिनिमम 5 मिनट का होगा, तो इसको आप जरूर देखेंगे। तो चलिए हम अगले सेक्शन में चलते हैं, पिछले प्रश्न का उत्तर। तो पिछला प्रश्न जो हमने पूछा था आपको, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप एक परिक्रमा करने वाली एक्सरे वेधशाला है, ये गलत है, ये एक्सरे वेधशाला नहीं है, ये इंफ्रारेड वेधशाला, ठीक है, तो ये गलत हो गया। अवरक्त किरण वेधशाला है। जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप पहले नेक्स्ट जनरेशन स्पेस टेलीस्कोप के नाम से जाना जाता था, बिल्कुल सही है ये जो हमने बताया था, next generation space telescope NGST, ये मैंने बताया था आपको पिछले वीडियो में, तो नाम से जाना जाता था। मिशन का उद्देश्य उद्देश्य जो है बिग बैंग के बाद पहले बने सितारे और आकाशगंगाओं की खोज करना है, ये बिल्कुल सही है। जैसे कि मैंने बताया था कि first galaxy, first star, first brightest object जो बिग बैंग के बाद बना, उसको ये खोज सकता है। यानी आप ये समझिए कि ये जो जेम्स वेब टेलीस्कोप है वो 13.4 बिलियन जो है लाइट ईयर बैक में देख सकता है, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो उपरोक्त कथन कथनों में से कौन सा सही है? केवल एक तो नहीं होगा, एक तो बिल्कुल गलत है, जैसे कि मैंने बताया ये आईआर है तो ये आपका गलत है, इंफ्रारेड है। उसके बाद एक और दो तो ये भी गलत हो गया, दो और तीन ये सही हो गया आपका बिल्कुल, तो ये गलत, ये गलत, ये सही हो गया आपका। उपरोक्त सभी तो ये भी गलत हो गया, तो इसका उत्तर हो गया सी।
तो ये हो गया आपका। तो चलिए, ये था हमारा भारत का हाइड्रोजन ऊर्जा मिशन और इसके बारे में हम लोगों ने जाना कि भारत का हाइड्रोजन ऊर्जा मिशन क्या है, भारत का हाइड्रोजन फ्यूल सेल पर जो country report department of science and technology की तरफ से आया है उसमें क्या लिखा गया है, उसमें क्या चीज कहा गया है, हाइड्रोजन वैली प्लेटफॉर्म क्या होता है, एक फ्यूल सेल कैसे काम करता है, और हाइड्रोजन में जैसे कि मैंने बताया आपको कि ग्रीन हाइड्रोजन क्या होता है, ब्राउन हाइड्रोजन क्या होता है, ग्रे हाइड्रोजन क्या होता है, ब्लू हाइड्रोजन क्या होता है, ये सब हम लोगों ने जाना। फिर इस सब हाइड्रोजन में क्या फर्क है, किस तरह से उत्पन्न होता है, फिर हाइड्रोजन एनर्जी क्यों भारी उद्योग के लिए महत्वपूर्ण है, ये सब चीज हम लोगों ने जाना। तो चलिए, वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। चूंकि ये अंतिम वीडियो है तो मैं नहीं कहूंगा कि मिलते हैं अगले वीडियो में, तो इस सीरीज का ये अंतिम वीडियो है, लेकिन हम अगले शॉर्ट वीडियो सीरीज में आपसे जरूर मिलेंगे। तब तक के लिए उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। तो चलिए, इस वीडियो को देखने के लिए, इस सीरीज को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसको शेयर करना आप न भूलें प्लीज। इसको ज्यादा से ज्यादा हमारे इस ग्रुप में ये 45 का सेट हो गया आपके पास, आप हर दोस्तों को दें और शेयर करें। ये आप ही लोग के लिए बनाया और काफी मेहनत से बनाया है, तो अगर आप इसको उपयोग करते हैं तो ये मेरा मेहनत साकार होगा। तो चलिए, देखने के लिए, वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।